So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, यानी कि कल के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पर निफ्टी और बैंक निफ्टी के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूं। इसके साथ साथ स्टॉक्स के ऊपर आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे और एजुकेशनल भी वीडियोस आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएंगे, जैसे कि ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज हो गई, candle stick pattern, technical analysis, इन सब के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियोस अपलोड किए हुए हैं और आगे भी अपलोड होते जाएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपने अभी तक मुझे मेरे पब्लिक टेलीग्राम चैनल के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो आप लाइव मार्केट के दौरान बहुत सारे अपडेट्स मिस कर रहे हो। ये मेरा पब्लिक चैनल है, ऑफिशियल चैनल है और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया हुआ है। यहाँ पर ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ भी फीस पे नहीं करनी है, सीधा आप उस लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट के दौरान आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स ऑप्शंस के लिए, यहाँ तक कि आपको लाइव मार्केट में कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट है इसके बारे में भी जानकारी दी जाती है। तो यहाँ पर ज्वाइन करना मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक जो है वो प्रोवाइड की हुई है। सो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं निफ्टी बैंक का एनालिसिस। तो बैंक निफ्टी की आज की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है? 41,490 के पास निफ्टी बैंक ने आज क्लोजिंग दी है और डेज लो से 41,095 से अच्छी खासी रिकवरी करते हुए एक 41,490 के पास हमें क्लोजिंग दी है, यानी कि 41,500 से नीचे की क्लोजिंग मिली है। मैंने आपको पहले कहा था कि 41,000 का लेवल होल्ड होना इंपॉर्टेंट है। अगर 41,000 होल्ड होता है तो बुलिश मोमेंटम कायम रहेगा। अगर 41,000 के नीचे क्लोजिंग मिल जाती है तो यहाँ से बेरिश टर्न निफ्टी बैंक लेता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन पिछले दो सेशन से निफ्टी बैंक जो है वो इस रेंज में स्टक है, 41,000 से लेके 41,600 के बीच में। और यहाँ पर जब तक रहेगा ऑप्शंस के प्रीमियम्स जो है वो सिर्फ और सिर्फ घटेंगे। आप पी लो, आप सी लो, कुछ भी लो, आपके प्रीमियम्स जो है वो घटेंगे ही घटेंगे। आफ्टर सम टाइम्स, मतलब सेकेंड हाफ के बाद एक अच्छी रैली मिलती है, वो भी सिर्फ 15 से 20 मिनट के लिए, जो कि डाउन साइड की होती है। लेकिन वहां पर भी ट्रैप होता है, वहां पर भी निफ्टी बैंक जो है वो अपना इंपॉर्टेंट सपोर्ट पहले तो होल्ड रखता है, लेकिन फिर बाद में जाके उसके थोड़े नीचे जाके वहां से बाउंस लेता है, यानी कि पी और सी दोनों के अंदर आपके प्रीमियम्स जो है वो घटने वाले हैं ऑप्शंस के अंदर। तो यहाँ पर करे क्या, तो देखिए अगर निफ्टी बैंक कल भी ऐसे ही रेंज में रहा, यानी कि अगर ओपनिंग हो जाती है 500 600 के पास और आप देख रहे हो 5 to 10 minutes के लिए निफ्टी बैंक 500 से लेके 600 के बीच में ट्रेडिंग कर रहा है, तो यहाँ से निफ्टी बैंक जो है वो बाउंस ले सकता है, कहाँ तक, इस रेजिस्टेंस तक। लेकिन ओपनिंग के टाइम ही निफ्टी बैंक जो है वो ना ही 500 600 होल्ड रख रहा है, बल्कि 350 360 के पास ट्रेडिंग कर रहा है, यानी कि यहाँ से एक गिरावट होगी 41,050 और 80 तक। और अगर सिर्फ और सिर्फ 350 या फिर 490 यहाँ पर ही ट्रेड करता है, अभी अगर हम लोग आज का 5 मिनट्स का चार्ट देखें, 15 मिनट्स का चार्ट देख लेते हैं हम लोग। पहले देखिए 5 मिनट्स का चार्ट, निफ्टी बैंक कितने टाइम के लिए यहाँ से इस रेंज में ट्रेडिंग कर रहा था, इस वजह से जो है वो हमें प्राइस के डीके होते हुए दिखाई दिए, प्रीमियम्स डीके होते हुए दिखाई दिए और ऑप्शंस के अंदर यहाँ पर कुछ भी प्रॉफिट नहीं बन पाया बैंक निफ्टी के अंदर। 15 मिनट्स का चार्ट देखिए, निफ्टी बैंक कंटिन्यूअसली इसी रेंज में था। आप देख सकते हो ये ओपनिंग के समय निफ्टी बैंक कितने टाइम तक इस रेंज में था। After breaking this level Nifty bank के अंदर एक फॉल हुआ 41,080 का, फिर डेज लो से रिकवरी करते हुए फिर से इस बीच में आकर रुक गया, यानी कि 41,600 के पास निफ्टी बैंक के लिए एक रेजिस्टेंस फेस हो रहा है। और अगर निफ्टी बैंक कल इसके ऊपर की ओपनिंग करता है तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें 41,880 तक अपना जो अपसाइड के लिए मोमेंटम है वो कंटिन्यू दिखाता हुआ दिखाई देगा। लेकिन जैसे कि आप देख रहे हैं वोलैटिलिटी बहुत ज्यादा है, यानी कि अगर यहाँ पर मार्केट आता है तो आपको तुरंत ही प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, या फिर आप ज्यादा पॉइंट्स के लिए जाओ ही मत, आप थोड़े पॉइंट्स का जो है वो आप टारगेट सेट करो ताकि आपका नुकसान होने से बचे, क्योंकि मार्केट जो यू टर्न लेता है वो सीधा 880 से 370 या फिर 41,200 तक भी गिरता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो इसलिए आपको एग्जिट करने का भी मौका नहीं मिलेगा। तो जो भी लोग ऑप्शंस के अंदर काम करें वो फिक्स अपना टारगेट रखिएगा, ज़्यादा दूर मत रखिएगा, पास में ही अपना टारगेट रखिएगा ताकि आपको प्रॉफिट हो सके। और अगर आप ज़्यादा दूर का टारगेट रखते हो और मार्केट वहाँ तक नहीं पहुँचता है और वहीं से यू टर्न लेता है उसके नीचे से ही, तो वहाँ पर आपको एग्जिट करने का मौका नहीं मिलेगा, वहाँ पर आपका बहुत बड़ा नुकसान होने के चांसेस बने हुए हैं।
अभी अगर हम लोग ऑप्शन चेन डेटा देखें निफ्टी बैंक के लिए तो देखिए कॉल साइड में 1 लाख का ओपन इंटरेस्ट अपसाइड में 42,000 के ऊपर है और 1,05,000 का 43,000 के ऊपर है। वही 41,500 की बात करें तो 1,11,000 का ओपन इंटरेस्ट है कॉल साइड में, लेकिन सामने देखिए सिर्फ 75,000 का ओपन इंटरेस्ट है। तो अगर यहाँ पर कुछ बिल्डअप नहीं होता है तो निफ्टी बैंक यहाँ से डाउन साइड के लिए सपोर्ट के लिए जरूर जाएगा। लेकिन पुट साइड में अगर हम लोग देखें तो 1 लाख का ओपन इंटरेस्ट कहीं पर भी नहीं है, 90,000 का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है हमें 40,000 के लेवल के ऊपर, यानी कि जब तक वो 41,000 होल्ड हो रहा है बुलिश मोमेंटम है, लेकिन 41,000 अगर फिर से ब्रेक होता है तो यहाँ से चांसेस है निफ्टी बैंक के 40,000 तक गिरने के। तो अभी चलते हैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरफ। तो देखिए मैंने पिछले दो सेक्शन से कुछ चेंजेस नहीं किए हुए और मुझे नहीं लगता है कोई चेंजेस करने की ज़रूरत है। निफ्टी बैंक देखिए हमारे सपोर्ट और रेजिस्टेंस को कैसे रिस्पेक्ट कर रहा है, आपको पॉसिबिलिटीज बता दी है। अगर इसके ऊपर निकल जाता है और सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से 41,880 और 42,000 का लेवल टेस्ट होने के चांसेस निफ्टी बैंक के पूरे बने हुए हैं। मैं अभी भी कह रही हूँ यहाँ से मार्केट 42,000 तक जाने के चांसेस बने हुए हैं। अगर गिरावट मिलेगी यहाँ पर मिलेगी, लेकिन अगर बीच में निफ्टी बैंक 41,000 ब्रेक कर देता है तो यहाँ से बेरिश मोमेंटम, बेरिश टर्न जो है वो निफ्टी बैंक हमें लेता हुआ दिखाई दे सकता है। फिर ये गिरावट सीधा 40,000 की तरफ हमें जाती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस के कोई भी लेवल्स में चेंज नहीं कर रही हूँ। अगर कुछ एक्स्ट्रा लेवल्स होते हैं तो वो मैं अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपडेट कर दूंगी, तो वहां पर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। अभी हमने बात की बैंक निफ्टी के ऊपर, तो अभी बात करते हैं निफ्टी 50 के ऊपर। तो निफ्टी के अंदर हमने एक ट्रेड के अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट बना लिया था, फर्स्ट टारगेट अचीव हो चुका था, लेकिन निफ्टी बैंक जो है वो हमने दो ट्रेड्स लिए थे लेकिन दोनों ही एक्टिव नहीं हुए और कहीं पर भी एंटर करना वो रिस्क ही रहता, तो इसलिए हमने एक लेवल जो सोचा था वो लेवल निफ्टी बैंक ने दो बार पार नहीं किया, तीसरी बार किया लेकिन सिर्फ 20 से 30 पॉइंट से ऊपर जा पाया और फिर से यू टर्न जो है वो हमें देखने को मिला निफ्टी बैंक के अंदर। फिलहाल अभी निफ्टी की बात करें तो देखिए निफ्टी 17,652 का आज लो किया था और 17,811 का हाई किया था। अभी अगर देखें तो दो back to back negative candles है और देखिए 17,800 फिर से टूट चुका है। हमने बात की थी इस कैंडल के समय कि 17,800 अगर होल्ड होता है तो एक अच्छी रैली होगी, लेकिन निफ्टी ने जो है वो फिर से इस लेवल को ब्रेक कर दिया है और जैसे ही इस लेवल को ब्रेक कर दिया है निफ्टी के अंदर बेरिश टर्न आता हुआ हमें दिखाई दे रहा है और जब तक 17,800 के नीचे है निफ्टी के अंदर गिरावट रहेगी। अगर निफ्टी 17,800 कर क्लियर कर देता है, इसके ऊपर टिक जाता है, तो ही एक अच्छी रैली टुवर्ड्स 17,880 एंड 17,950 की तरफ हमें आती हुई दिखाई देगी। लेकिन अगर निफ्टी 17,652 को तोड़ देता है या फिर इस लेवल से नीचे ओपनिंग करता है या फिर सस्टेन करता है तो यहाँ से 17,610 एंड 17,511 तक निफ्टी हमें गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो निफ्टी के लिए भी जो लेवल्स मैंने यहाँ पर हाईलाइट किए हुए हैं वही आपको रखना है, कोई चेंजेस नहीं करना है। इसके अलावा जो भी लेवल्स होंगे वो पब्लिक टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपडेट किए जाएंगे। सो I hope कि आपको वीडियो समझ में आ चुका है। कोई भी अगर डाउट होगा तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.